दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही होगा कि Tejas mark one A aircraft को लेकर भारत की तरफ से काफी लंबे समय से तैयारी किया जा रहा था, पर अभी तक इंडियन एयरफोर्स को Tejas mark one A aircraft नहीं मिला। हालांकि एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि जल्द ही इन एयरक्राफ्टों का डिलीवरी हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड की तरफ से शुरू कर दिया जाएगा। पर क्या आप लोगों को पता है कि फिलहाल जो Tejas mark one A aircraft है, इसका प्रोडक्शन रेट केवल मात्र 16 एयरक्राफ्टों के दर पे है, जिसे साल 2025 के अंत तक कम से कम 24 करने के इरादे के तहत भी आगे बढ़ा जा रहा है। पर वहीं पे कुछ डिफेंस एक्सपर्टों का मानना है कि अगर इन एयरक्राफ्टों के सोर्स कोड को प्राइवेट सेक्टर कंपनियों के साथ शेयर कर दिया जाता है तो इंडियन एयरफोर्स को जितने एयरक्राफ्टों का रिक्वायरमेंट है वो केवल मात्र एक साल के अंदर ही तैयार हो सकता है। मतलब सालाना करीब करीब 144 Tejas मार्क वन ए एयरक्राफ्टों को आसानी से निर्माण किया जा सकता है। प्रसिद्ध डिफेंस एक्सपर्ट भारत कर्नाट के तरफ से एलसीए Tejas एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन रेट को और एनहेंस करने के लिए भारत के गवर्नमेंट से निर्णायक डिसीजन लेने को लेके आह्वान किया गया। बेसिकली दोस्तों, देखा जाए तो mister Karnad centre for policy research के एक सीनियर फेलो है और उनके द्वारा हाल ही के एक कॉलम में एक बहुत बड़े बोल्ड स्ट्रेटेजी को उठाने को लेके एडवोकेट किया गया। उनके तरफ से बताया गया है कि अगर भारत को विदेशी कंपनियों के ऊपर से अपने डिपेंडेंसी को कम करना है और अपने आप को हथियारों के मामले में आत्मनिर्भर होना है तो कई तरीके के बोल्ड स्टेप गवर्नमेंट को उठाना पड़ेगा। मिस्टर कर्नाड की तरफ से सजेशन ये दिया गया है कि गवर्नमेंट को खास करके defence research and development organisation, Hindustan aeronautics limited और नेशनल एरोस्पेस लेबोरेटरी जैसे संस्थाओं को Tejas एयरक्राफ्टों के जो सोर्स कोड है उसे प्राइवेट सेक्टर कंपनी मतलब एल एन टी, टाटा और महिंद्रा एरोस्पेस जैसे बड़े कंपनियों को शेयर करना चाहिए। इवन इसके अलावा मिस्टर कर्नाड के तरफ से ये भी सजेस्ट किया गया है कि गवर्नमेंट को टैक्स को लेके भी ऐसे कंपनियों को छूट देना चाहिए ताकि इन कंपनियों के द्वारा Tejas, AMCA जैसे एयरक्राफ्टों को लेके प्रोडक्शन लाइन को स्टैब्लिश किया जा सके और उन प्रोडक्शन लाइन में तेज रफ्तार में इन एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन को अंजाम दिया जा सके। हालांकि कर्नाड की तरफ से ये भी मानना है कि ऐसा स्टेप उठाना काफी कठिन है, लेकिन अगर प्राइवेट सेक्टर कंपनियों को Tejas जैसे एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन में शामिल किया जाता है तो सालाना आराम से 144 के संख्या में Tejas एयरक्राफ्टों का प्रोडक्शन हो सकता है, जो कि भारत के संपूर्ण जरूरतों को केवल मात्र 3 साल में ही पूरा करने के लिए काफी है। अब दोस्तों, जिस तरीके से Tejas एयरक्राफ्टों के डेवलपमेंट को लेके सफलता हासिल करने के बावजूद भी इन एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन को लेके भारत को कई तरीके से डिले का सामना करना पड़ रहा है, इस दरमियान ये सजेशन कोई खराब नहीं है। और अगर भारत को बड़े मात्रा में Tejas Aircraft अपने बेड़े में शामिल करना है तो no doubt private sector company ही एकमात्र सहारा है। जबकि वहीं पे अगर देखा जाए तो AMCA एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन में ऑलरेडी प्राइवेट सेक्टर कंपनियों को शामिल करने के तहत आगे बढ़ा जा रहा है और ऑलरेडी टाटा जैसे बड़े प्राइवेट सेक्टर कंपनी पहली बार की तरह मिलिट्री ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्टों के निर्माण में जुड़ा हुआ है।
मतलब गवर्नमेंट भी चाहता है कि प्राइवेट सेक्टर कंपनियों को ऐसे बड़े बड़े प्रोजेक्टों में जोड़ा जाए, लेकिन अगर इसमें बड़े सफलता को हासिल करना है तो नो डाउट इसके लिए काफ़ी बड़े डिसीज़न लेना पड़ेगा, खास करके एयरक्राफ्टों के सोर्स कोड और काफ़ी सारे टेक्नोलॉजीज़ को भी शेयर करना पड़ेगा। अब दोस्तों, ये बात भी सही है कि केवल मात्र गवर्नमेंट ओन्ड सेक्टरों के पास ही अगर इस तरीके के हथियारों के टेक्नोलॉजी रहता है तो एयरक्राफ्टों के जो प्रोडक्शन रेट है वो कभी भी एनहेंस नहीं हो सकेगा, क्योंकि हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड हो, नेशनल एरोस्पेस लेबोरेटरी हो या फिर अन्य गवर्नमेंट ओन्ड सेक्टर कई तरीके के अन्य प्रोजेक्टों में भी जुड़ा हुआ है और अगर प्रोडक्शन में इनका ध्यान अधिक रहता है तो नो डाउट इससे अन्य तरीके के प्रोजेक्टों के जो डेवलपमेंट का काम है वो धीमा पड़ जाएगा। पर दोस्तों, प्राइवेट सेक्टर कंपनियों को भी अगर प्रोडक्शन में जोड़ना है तो इसके लिए रिक्वायरमेंट काफ़ी हाई होना चाहिए। फ़िलहाल अगर Tejas मार्क वन ए एयरक्राफ्टों के ऑर्डर को देखा जाए तो पहले 73 एयरक्राफ्टों का ऑर्डर प्लेस किया गया था और अब एडिशनल 97 एयरक्राफ्टों को लेके ही प्लानिंग बनाया जा रहा है। मतलब कुल मिला के एयरक्राफ्टों का ऑर्डर 170 है और दोस्तों प्राइवेट सेक्टर कंपनियों को अगर केवल 170 एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन का ज़िम्मेदारी दिया जाता है तो ये कुछ ही समय के अंदर बन के तैयार हो जाएगा और शायद इससे एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन के लिए बनाए जाने वाले प्रोडक्शन लाइन का जो खर्चा है उसे भी शायद रिकवर करना संभव ना हो पाए। मतलब दोस्तों इंडिपेंडेंटली प्राइवेट सेक्टर कंपनियों को अगर एयरक्राफ्टों को निर्माण करने का ज़िम्मेदारी दिया जाता है और साथ में प्रोडक्शन रेट को काफ़ी अधिक हाई रखने का बात कहा जाता है तो इसके लिए इंडियन एयरफोर्स को भी अतिरिक्त मात्रा में एयरक्राफ्टों को खरीदने को लेकर डिसीज़न लेना पड़ेगा। अब दोस्तों Tejas मार्क वन ए हो या फिर Tejas मार्क टू या फिर इवन एएमसीए एयरक्राफ्टों को भी अगर देखा जाए तो इंडियन एयरफोर्स के तरफ़ से डेढ़ सौ से 200 एयरक्राफ्टों से अधिक इन एयरक्राफ्टों को भी खरीदने को लेकर कोई प्लान नहीं बनाया गया है। मतलब यहाँ पे दोस्तों अगर प्राइवेट सेक्टर कंपनियों को संपूर्ण ट्रांसफ़र ऑफ़ टेक्नोलॉजी और सोर्स कोड तक भी दिया जाता है, तब भी मुझे नहीं लगता है कि प्राइवेट सेक्टर कंपनियों की तरफ़ से इतना अधिक रेट में इन एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन के काम को अंजाम दिया जाएगा, क्योंकि इसके लिए काफ़ी बड़े मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी को तैयार करना पड़ेगा और अगर इतने कम एयरक्राफ्टों के लिए बड़े मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी को तैयार किया जाता है तो ये प्राइवेट सेक्टर कंपनियों के लिए भी लॉस होगा। हालाँकि दोस्तों ऐसा नहीं है कि भारत के प्राइवेट सेक्टर कंपनियों के पास सालाना 144 Tejas एयरक्राफ्टों को प्रोड्यूस करने का क्षमता नहीं है, पर इसके लिए रिक्वायरमेंट भी उतना हाई होना चाहिए। अब दोस्तों एक तरफ़ जहाँ पे Tejas एयरक्राफ्टों के प्राइवेट सेक्टर कंपनियों के पास देने को लेके बात कहा जा रहा है तो वहीं पे दूसरी तरफ़ राफेल एम एयरक्राफ्टों में डीआरडीओ के स्वदेशी active electronically scan array radar इस्तेमाल करने के संभावनाओं को इंडियन नेवी के तरफ़ से ड्रॉप कर दिया गया। अब दोस्तों मीडिया रिपोर्टों में क्लेम किया जा रहा है कि डीआरडीओ के तरफ़ से राफेल एम एयरक्राफ्ट मतलब नेवी के द्वारा फ्रांस से खरीदे जाने वाले एयरक्राफ्टों में एक experimental active electronically scan array रडारों को इंटीग्रेट करने को लेकर प्रस्ताव रखा गया था, जिस प्रस्ताव को हाल ही में ही डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल के तरफ़ से रिजेक्ट कर दिया गया है। बेसिकली इस प्रस्ताव को रिजेक्ट करने के पीछे दो बड़े कारण है, जिनमें ऐसे एक्सपेरिमेंटल रडार को इंटीग्रेट करने के लिए अधिक समय लग सकता है, जिससे कि नेवी के एक्विजिशन में डिले होगा तो वहीं पे रडारों को इंटीग्रेट करने पर इसका खर्चा भी बढ़ सकता है, जिससे कि नेवी के द्वारा खरीदे जाने वाले राफेल एम एयरक्राफ्टों का कीमत भी बढ़ेगा। अब दोस्तों, नेवी टोटल 26 राफेल एयरक्राफ्टों को अपने बेड़े के लिए खरीदने जा रहा है, जिनमें करीब करीब 22 एयरक्राफ्ट तो राफेल एम स्टैंडर्ड का मतलब कैरियर बेस मल्टी रोल एयरक्राफ्ट होगा, जबकि बाकी के चार एयरक्राफ्ट राफेल के ट्विन सीटर ट्रेनर वेरिएंट होगा। और इन एयरक्राफ्टों का डिप्लॉयमेंट असल में मिग 29 के एयरक्राफ्टों के साथ नेवी के दोनों एयरक्राफ्ट कैरियर मतलब आईएनएस विक्रमादित्य और आईएनएस विक्रांत के ऊपर किया जाना है। अब दोस्तों, रिपोर्ट में यह भी क्लेम किया जा रहा है कि डीआरडीओ के ये जो एक्सपेरिमेंटल रडार है कुछ और नहीं बल्कि डीआरडीओ के तरफ से Tejas मार्क टू और मिग 29 के एयरक्राफ्टों के लिए डेवलप किए जाने वाले उत्तम एक्टिव इलेक्ट्रॉनिकल स्कैन एरे रडारों का ही एक वर्जन है। पर नेवी के तरफ से ये साफ नहीं किया गया है कि राफेल एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल होने वाले existing RBE two active electronical scan array रडारों को रिप्लेस करने के इरादे के पीछे कारण क्या है। बेसिकली आरबीई टू रडारों को देखा जाए तो ये काफी ताकतवर तरीन और काफी बेहतर रडार है, जो कि ऑलरेडी इंडियन एयरफोर्स के द्वारा अपने राफेल एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल किया जा रहा है। हालांकि दोस्तों, इसके पीछे एक तथ्य ये भी दिया जा रहा है कि अगर सेम टाइप के रडारों का उपयोग नेवी के द्वारा अपने सभी एयरक्राफ्टों में किया जाता है तो ये लॉजिस्टिकली और मेंटेनेंस के मामले में नेवी को आसानी देगा, क्योंकि ऑलरेडी मिग 29 एयरक्राफ्टों में उत्तम रडारों को इस्तेमाल करने का इरादा बनाया जा चुका है। और दूसरी तरफ इंडियन एयरफोर्स के Tejas एयरक्राफ्टों के बेड़े से शुरू करके इवन सुखोई थर्टी एमकेआई एयरक्राफ्टों के बेड़े में भी उत्तम रडारों के ही वर्जनों का उपयोग किया जाएगा। और आने वाले समय में जो twin engine deck based fighter एयरक्राफ्टों को नेवी के बेड़े में शामिल किया जाएगा, उनमें भी बड़े मात्रा में उत्तम रडारों के ही वर्जनों का उपयोग किया जाना है। और इसके साथ साथ अगर राफेल एयरक्राफ्टों में उत्तम रडारों का उपयोग किया जाता है तो इससे मेक इन इंडिया इनिशिएटिव को बढ़ोतरी तो मिलेगा ही, साथ में स्वदेशी हथियारों को राफेल एयरक्राफ्टों में इंटीग्रेट करना और आसान होगा, क्योंकि जब भी कोई स्वदेशी हथियार ऐसे विदेशी एयरक्राफ्टों में इंटीग्रेट किया जाता है तो उसके लिए रडारों के सोर्स कोड चाहिए और हर बार फ्रांस से सोर्स कोड हासिल करना कई समय चैलेंजिंग हो सकता है। और इवन अगर फ्रांस से सोर्स कोड देने से मना कर देता है तो इससे भारत अपने हथियारों को राफेल एयरक्राफ्टों में इंटीग्रेट भी नहीं कर पाएगा। फिलहाल दोस्तों, देखा जाए तो पिछले कुछ सालों में रडारों के डेवलपमेंट में भारत की तरफ से कई तरीके के सफलताएं हासिल किया जा चुका है, जिनमें उत्तम रडारों को डेवलप करके कई घंटे तक सुखोई थर्टी एमकेआई और इवन Tejas एयरक्राफ्टों के टेक्नोलॉजी डेमोन्स्ट्रेशन व्हीकल में टेस्ट किया जा चुका है। और इसी वजह से ये भी दावा किया जा रहा है कि इकतालीसवां Tejas मार्क वन ए एयरक्राफ्टों से उत्तम active electronical scan array radar इस्तेमाल होना शुरू हो जाएगा। और Tejas मार्क टू एयरक्राफ्टों के बेड़े में तो संपूर्ण रूप से इन्हीं रडारों का उपयोग किया जाएगा और इवन एएमसीए एयरक्राफ्टों के लिए भी इन रडारों के बेस पे एक और ताकतवर रडारों का डेवलपमेंट किया जा रहा है और उन्हीं रडारों के एक अपग्रेडेड या फिर कहे तो नेवल वर्जन का उपयोग twin engine deck base fighter एयरक्राफ्टों में किया जाएगा और उत्तम रडारों के बेस पे ही एक बड़े आकार के रडारों को भी तैयार किया गया है, जो कि सुखोई थर्टी एम के एयरक्राफ्टों के अपग्रेडेशन प्रोजेक्ट में उपयोग किया जाएगा। कुल मिला के देखा जाए तो भारतीय रडारों को राफेल एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल करना एक अच्छा डिसीजन तो हो सकता है, लेकिन जिस तरीके से नेवी को जल्द से जल्द राफेल एयरक्राफ्टों का आवश्यकता है उसे देखते हुए अगर प्रोजेक्ट में डिले होता है तो ये भी एक तरीके से सही नहीं होगा और शायद इसी वजह से डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल की तरफ से डीआरडीओ के इस प्रस्ताव को ठुकरा दिया गया। दोस्तों, आप लोगों को क्या लगता है कि क्या नेवी को RBE two active electronical scan array रडारों को रिप्लेस करके स्वदेशी उत्तम active electronical scan array radar Rafale में इस्तेमाल करना चाहिए या नहीं, कमेंट करके अपनी राय अवश्य दीजिए। दोस्तों, आज के इस वीडियो को यहीं पे ही करते समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।